नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स मेनिया शितंबर महीने से टीम इंडिया ओपो वाली जर्शी में नजर नहीं आएगी ओपो की जगे अब भारती ब्रांड ने ले ली हैं जिसके आधिकारी कहलान जल्दी हो जाएगा भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी 26 और चाइनीज कमपनी ओपो के बीच हुआ करार शमाप्त होने से पहले ही शमाप्त हो गया ओपो ने घाटे से बचने के लिए टीम इंडिया के टाइटिल इस्पोंशर के राइट भारती कमपनी को शेयर कर दिये ओपो की जगे अब भारती टीम की जर्शी पर बैंगलूर बेश्ड एजुकेशन टेकनोलोजी वाली कमपनी 22 नजर आएगी दरसल एक मेज के लिए चाइनीज कमपनी ओपो को 26 को भारी रकम देनी पड़ती थी जो इस कमपनी को घाटे का सोधा लगा यही कारण है कि ओपो ने टीम इंडिया का इस्पोंशर रहने से अपने हाथ खींच ले मार्च 2017 में लगी बॉली में ओपो ने विवो को बॉली में पचाड कर 1089 करोड में 5 साल के लिए टीम इंडिया के मेन इस्पोंशर के राइट हासिल किये थे विवो मॉबाइल कंपणी ने 768 करोड की बॉली लगाई थी लेकिन ओपो ने बीच में इस करार को खत्म करके इसके अधिकार 22 जू को परदान कर दिया है जिसके शीमा 31 मार्च 2022 तक है क्या आप जानते हैं कि एक मेंच के लिए ओपो को कितने करोड रुपए 268 को देने होते थे अगर नहीं जानते तो आप जान जाएंगे दरसल ओपो द्वीपक्ष शीरीज के एक मेंच के लिए 268 को 4.61 करोड रुपए दे थी वहीं आईशीशी के टूनमेंट में किसी एक मेंच के लिए रकम 1.56 करोड हो जाती थी क्यूंकि इस दोरान इस पॉंशर शीने पर नहरा कर बाजू पर चला जाता था ओपो से पहले टीम इंडिया की टाइटल स्पॉंशर इस्टार इंडिया थी जो द्वीपक्ष शीरीज के लिए एक मेंच के लिए 268 को 1.92 करोड जबकि आईशीशी इवेंट के लिए एक मेंच के लिए 1.60 लाग रुपए देती थी चुकि अब राइटर बाइजू के पास हैं तो इस कंपनी को 268 को द्वीपक्ष शीरीज और आईशीशी के टूर्नामेंट के एक-एक मेंच के लिए ओपो के बराबर रकम चुकानी होगी तो गाईज आपके क्या है ओपिनेन कमेंट बॉक्ष में जरूर शेर कीजेगा अगर वीडियो आईए पशन तो इसे लाइक और शेर जरूर कर दीजेगा अगर आपने महर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे और फ्रेश कीजे बैल आईकन को धन्यवाद